27 साल पहले एक फौजी ने वादा किया था कि वो वापस आएका 14 फरवरी 2019 हमारी खामशी की कीमत हमेशा चुकाई हमने Border 2 में कन्फर्म कुई वरुंदवन की एंट्री सुनी देवल ने बैठीलियन में ने पौजी का किया स्वागत अनास्मेंट वीडियो वाइड रिलीज 1971 के इंडिया पाकिस्तान के बीच हुए युक परधारित फिल्म बॉर्डर साल 1997 की दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी जेपी दत्ता निर्देश इत्पल में सनी देवल सुनेल शिटी जैकी शॉर्प और अक्षे खेना जैसे कलाकार एहम भूमिकाओं में थे करीब 29 साल बाद वाइडर का स्टीकल बने जा रहा है खुछ समय पहले ही मेकर्स ने वाडर टू की खोशना की थी फिल्म में सनी देवल की भूमिकाओं पक्की है लेकिन बाकी ने चहरे नज़र आएंगे पहले खबर आई थी कि सनी देवल की साथ पॉजी के करदार में ड्रीम गर्ल अक्टर आईश्मान खुराना एहम भूमिकाओं में दिखेंगे लेकिन अब वो फिल्म से बाहर हो गए है उनकी जगा बॉलिवड के भेरिया ने ले ली है आईश्मान खुराना की फिल्म को मना करने के बाद से ही कयास लगाया जा रहे थे कि बॉर्डर 2 में वरंदवन को साइन कर लिया गया है अब भेरिया स्टार वरंदवन्य शुक्रवार को एक अनास्में वीडियो के साथ बॉर्डर 2 में अपनी इंट्री कंफर्म कर दी है उन्होंने शोच उम्रिया पर एक अनास्में वीडियो शेयर किया है और पर्म से जुने की खुशी जाहिर की है वरंदवन्य बॉर्डर 2 के अनास्में वीडियो शेयर करते वे लिखा मैं चौधी क्लास में था जब मैं चंदन सिनमा गया और बॉर्डर देखी और इसने मुझ पर बहुत बड़ा प्रभाब डाला मुझे अभी भी याद है कि हॉल में हम सभी ने राश्ट्र गौडप की भाबना मैसूस की थी मैंने अपने शशस्त्र बलो को आदर्श मानना शुरू कर दिया और आज भी मैं उन्हें सलाम करता हूँ कि कैसे ये हमारी रक्षा करते हैं और हमें हमारी सिमा उपार या प्राकितीक आपदों के दौरान सुरक्षित रखते हैं वरंदवन ने आगे कहा जेपी दत्ता सर के वर्ड फल्म आज भी मेरे सबसे पसंदीदा फल्मों में से एक है जेपी सर और विश्ट कुमारद्वार निर्मित बॉर्डर टू में एक भूमी का निभाना मेरे किरियर का एक बहुत ही खास पल है मुझे अपने हीरो सनी बाजी के साथ काम करने का मौका मिला जिससे ये और भी खास हो गया मैं एक बहादूर जवान की कहानी को स्क्रीन पर लाने के लिए उत्सा ही थू जो भारत की सबसे बड़ी वर्ड फल्म होने का बादा करती है सनी देवा ने बॉर्डर टू की बिटेलियन में वरंदवन का स्वागत किया है उन्होंने फिर्म करांग में वीडियो शेर करते वे कहा बादेटू की बिटेलियन में पर जी वरंदवन का स्वागत कर रहा हूँ